jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand सरकार की कैबिनेट बैठक आज J tet नियमावली में हो सकता है बदलाव। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग के दो नियमावली पर गुरुवार की कैबिनेट की बैठक में विचार किया जाएगा। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली व हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति नियमावली को कैबिनेट की स्वीकृति के लिए भेजा गया है। Jharkhand शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली को कैबिनेट से स्वीकृति मिलने के बाद Jharkhand में पाँच वर्ष बाद J tet की परीक्षा लेने का रास्ता साफ हो जाएगा। नए नियमावली के मुताबिक इस पात्रता परीक्षा में पास होने पर प्रमाण पत्र की मान्यता आजीवन की जा सकती है। इसका उन लोगों को भी लाभ मिलेगा जिन्होंने साल 2012 में और साल 16 में परीक्षा पास की थी, जिसमें बड़ी संख्या में पारा शिक्षक भी हैं। कुल मिलाकर J tet पास लगभग पचास हजार अभ्यर्थियों को इसका लाभ मिलेगा। Jharkhand में एनडीए व क्लैट की तैयारी कराएगी एनटीएसई। राज्य सरकार अब सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को राष्ट्रीय प्रतिभा खोज परीक्षा एनडीए व क्लैट की तैयारी भी कराएगी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा इस संबंध में प्रस्ताव तैयार किया गया है। विभागीय प्रस्ताव को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने अपनी स्वीकृति दे दी है। अब आगे की प्रक्रिया पूरी की जा रही है। अगले सत्र से बच्चों को इसकी तैयारी कराई जाएगी। इन प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी का संचालन भी आकांक्षा के तहत ही किया जाएगा। राज्य में स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग द्वारा मेडिकल व इंजीनियरिंग की तैयारी के लिए आकांक्षा 40 का संचालन किया जा रहा है। ओबीसी आरक्षण के बिना Jharkhand में पंचायत चुनाव संभव। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल टेस्ट के आधार पर ही पंचायत चुनाव में ओबीसी आरक्षण का प्रावधान लागू करने का आदेश दिया है। ट्रिपल टेस्ट को पूरा नहीं करने पर पंचायत चुनाव ओबीसी को आरक्षण दिए बिना ही कराना होगा। वहीं किसी भी कीमत पर कुल आरक्षण 50% से अधिक नहीं होगा। कोर्ट ने यह आदेश 19 जनवरी 2022 को राहुल रमेश वाघ बनाम महाराष्ट्र सरकार के मामले में सुनवाई के बाद दिया। सुप्रीम कोर्ट ने ट्रिपल टेस्ट की व्यवस्था को पूरे देश में लागू करने का भी आदेश दिया है। ट्रिपल टेस्ट के तहत कमीशन का गठन कर ओबीसी का इंपीरिकल डाटा इकट्ठा करना है और इसके आधार पर पंचायत चुनाव में ओबीसी को आरक्षण देने का प्रावधान लागू करना है। सुप्रीम कोर्ट के इस आदेश के आलोक में राज्य में ओबीसी आरक्षण के बिना ही पंचायत चुनाव होने की संभावना है। अफवाह फैलाने वाले की जानकारी देने की हजारीबाग पुलिस ने की अपील। हजारीबाग पुलिस ने लोगों से अफवाह फैलाने वालों की सूचना देने की अपील की है। साथ ही किसी भी तरह के झूठे वीडियो सोशल मीडिया पर पोस्ट नहीं करने को कहा है।
कहा है कि लोग किसी भी अफवाह पर ध्यान न दें। वहीं सूचना देने वालों की पहचान गुप्त रखे जाने की भी बात कही है। पुलिस ने इस संबंध में ट्वीट कर पोस्ट भी साझा किया है। बता दें कि गत 6 फरवरी 2022 को हजारीबाग जिला अंतर्गत बरही क्षेत्र के दुलमुहा गांव में दो पक्षों में मारपीट हुई थी। इस मारपीट में एक युवक की मौत हो गई थी। इससे गुस्साए लोगों ने कई वाहनों को आग के हवाले किया। इसके बाद से स्थिति तनावपूर्ण थी, लेकिन पुलिस ने तत्काल हस्तक्षेप कर मामला शांत कराया था। भाकपा माओवादी के टॉप नक्सलियों को पुलिस की हर गतिविधि की सूचना देने वाले उग्रवादी को जेल। Jharkhand के गुमला जिले के बिशुनपुर प्रखंड स्थित गुरदरी थाना की पुलिस ने नक्सली संगठन भाकपा माओवादी के हार्डकोर उग्रवादी गड्ढा कुजाम निवासी बुधराम उरांव को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। बिशुनपुर प्रखंड के कुजाम माइंस व चैनपुर प्रखंड के कुरुमगढ़ थाना पर हुए हमले में बुधराम शामिल था। पुलिस ने गुप्त सूचना पर बुधराम को उसके घर से पकड़ा। पूछताछ के बाद उसने भाकपा माओवादी के संबंध में कई जानकारी भी दी है। इस दौरान उसने माओवादी का साथ देने को लेकर अफसोस जताया है। गढ़वा के सड़क पर गिरा तिलकुट खाने से बच्चे की मौत, तीन अस्पताल में भर्ती। Jharkhand के गढ़वा जिले में सड़क से तिलकुट उठाकर खाना एक परिवार को काफी महंगा पड़ गया है। गंभीर हालत में एक बच्चे ने दम तोड़ दिया, जबकि उसके तीन अन्य भाई बहन की भी तबीयत बिगड़ गई है। उन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया था। अक्षय कुमार विश्वकर्मा के हालात गंभीर होने के कारण इसे रेफर भी किया गया। रास्ते में ही इसने दम तोड़ दिया। इसके शव का पोस्टमार्टम किया गया है। साहेबगंज में फॉसिल्स पार्क तैयार, सीएम Hemant करेंगे उद्घाटन। साहेबगंज से 30 किलोमीटर दूर मंडरो प्रखंड के वन क्षेत्र में 10 करोड़ की लागत से विश्व स्तरीय फॉसिल्स पार्क बनकर तैयार है। मार्च में इस पार्क का मुख्यमंत्री hemant Soren उद्घाटन करेंगे। इसकी तैयारी में वन विभाग जुट गया है। Birbal Sahni institute of palaeobotany की देखरेख में चार वर्ष पूर्व पार्क का निर्माण शुरू हुआ था। धनबाद में पाँच वर्षीय बच्ची से दुष्कर्म व हत्या के आरोप में दोषी को फांसी की सजा। पाँच वर्षीय बच्ची की दुष्कर्म के बाद हत्या करने वाले मुनीडीह स्थित जोरूडीह कॉलोनी निवासी डब्लू मोदी को फांसी की सजा सुनाई गई है। बुधवार को उसकी सजा पर पोक्सो के विशेष न्यायाधीश प्रभाकर सिंह की अदालत ने फैसला सुनाया। वहीं अदालत ने साक्ष्य छुपाने की धारा 201 में भी दोषी को सात वर्ष कैद और एक हज़ार रुपये जुर्माना की सजा सुनाई है। अदालत ने 7 फरवरी 2022 को डब्लू को दोषी करार दिया था। चौदह लाख की लागत से बनने वाले वॉलीबॉल कोर्ट अधर में लटका है। चौदह लाख की लागत से Ranchi यूनिवर्सिटी परिसर में बनने वाले वॉलीबॉल सिंथेटिक कोर्ट का मामला तीन माह से अधर में लटका है। अठारह फीट लंबा और नौ फीट चौड़ा बनने वाले इस सिंथेटिक कोर्ट का निर्माण कार्य टेंडर नहीं होने के कारण रुका है।
दरअसल 8 अक्टूबर 2021 को निर्माण संबंधित फाइल विवि के खेल विभाग भेजी गई थी, जहां से 12 नवंबर को फाइल डीएसडब्ल्यू कार्यालय से रजिस्ट्रार कार्यालय पहुंची। मुख्यमंत्री hemant Soren अपने नाम से ली पत्थर खदान लीज। रघुवर दास। पूर्व मुख्यमंत्री एवं भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष रघुवर दास ने मुख्यमंत्री hemant Soren पर बड़ा आरोप लगाया है। रघुवर ने कहा है कि मुख्यमंत्री hemant Soren ने अपने पद का दुरुपयोग करते हुए मुख्यमंत्री रहते हुए अपने नाम पर पत्थर खदान की स्वीकृति ली है। गुरुवार को भाजपा प्रदेश कार्यालय में मीडिया से बातचीत में रघुवर दास ने यह आरोप मुख्यमंत्री पर लगाया। रघुवर ने कहा कि मुख्यमंत्री ने Ranchi जिला के अनगढ़ा मौजा थाना नंबर 26 खाता नंबर एक सौ सतासी प्लॉट नंबर चार सौ बयासी में अपने नाम से खनन पट्टी की स्वीकृति ली है। कहा, उपरोक्त खनन पट्टा की स्वीकृति के लिए hemant Soren 2008 से ही प्रयासरत थे। मुख्यमंत्री बनने के बाद दिनांक 16 जून 2021 को पत्थर खदान की स्वीकृति के लिए सैद्धांतिक सहमति के आशय का पत्र विभाग ने जारी कर दिया। हिजाब के विरोध में फेसबुक पोस्ट के बाद Jharkhand में तनाव। कर्नाटक के कॉलेज में हिजाब पर पाबंदी की घोषणा के बाद देश भर में तूफान सा खड़ा हो गया है। हर तरफ हिजाब के पक्ष और विपक्ष में लोगों की गोलबंदी तेज हो गई है। हिजाब का यह विवाद अब Jharkhand में पहुंच गया है। यहां भी इसके विरोध और पक्ष में लोग गोलबंद होकर सड़क पर उतरने लगे। इस बीच कई जगह तनाव की भी स्थिति बन गई है। Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के मझगांव प्रखंड क्षेत्र में एक युवक ने फेसबुक पर हिजाब के खिलाफ टिप्पणी कर दी। इसकी तुलना तालिबान, देशद्रोह आदि आदि शब्दों से कर दी। जैसे ही यह पोस्ट लोगों की नज़र में आई, लोगों ने विरोध शुरू कर दिया। Jharkhand के पीडीएस दुकानों में लगेगी डिजिटल वेइंग मशीन। जन वितरण प्रणाली केंद्र पीडीएस में अनाज की चोरी रोकने के लिए अब डिजिटल वेइंग मशीन, माप तौल मशीन लगाई जाएगी। अब राशन दुकानों में तराजू या कांटा से अनाज वजन नहीं किया जाएगा। Jharkhand के सभी करीब छब्बीस हजार पीडीएस दुकानों में इस मशीन को लगाया जाएगा। इसके लगाने के बाद राशन कार्ड धारकों को उनके अनाज का सही तौल मिल सकेगा और होने वाली चोरी पर रोक लग सकेगी। खाद्य आपूर्ति विभाग ने इस संबंध में काम शुरू कर दिया है और अगले तीन माह में डिजिटल वेइंग मशीन लगा ली जाएगी। गुमला में हाथी के करंट से मौत के बाद गुस्साए दूसरे हाथी ने ग्रामीण को कुचलकर मार डाला। Jharkhand के गुमला जिले में मंगलवार की रात भरनो प्रखंड के बंटोली घासिया टोली गांव के झटनी डीपा स्थित खेत में एक जंगली हाथी की मौत करंट की चपेट में आने से हो गई, जिसके बाद गुमला जिला में कल गुस्साए हाथी को जब ग्रामीण खदेड़ने लगे तो उसने पलट कर वार कर दिया और कामडारा के मडार के हाजरा बड़का टोली निवासी बुधवा मुंडा उर्फ डुरू का उठाकर पटक दिया। घटना बुधवार की तड़के करीब साढ़े तीन बजे की है।
इतना ही नहीं, बुधवा मुंडा का एक हाथी को सूंड से पटक लिया और चारों ओर घुमाने के बाद हाथ को धड़ से अलग भी कर दिया। हाथी के अंदर इतना गुस्सा था कि उसने दो बार ग्रामीण को उठाकर पटका और अंत में पांव के कुचलकर उसे मार डाला। अवैध बालू उत्खनन व भंडारण में गढ़वा पुलिस ने ब्रह्मदेव प्रसाद को Ranchi से किया गिरफ्तार। Jharkhand के गढ़वा जिले में नदियों से बालू के अवैध उत्खनन पर नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के सख्त रुख के बाद गढ़वा पुलिस ने इस मामले में ब्रह्मदेव प्रसाद को Ranchi से गिरफ्तार कर लिया है। इसकी जानकारी देते हुए गढ़वा एसपी अंजनी कुमार झा ने कहा कि गढ़वा थाना की पुलिस ने ब्रह्मदेव प्रसाद को Ranchi से गिरफ्तार किया। एनजीटी के सख्त रुख के बाद जिले में बालू के अवैध कारोबार के विरुद्ध जिला प्रशासन एवं पुलिस एकदम से हरकत में आ गया है। जिले भर में नदियों से बालू का उत्खनन कर रहे वाहनों को पकड़ा जा रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए। साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.